जय गौ माता, आप सभी मित्रों का हार्दिक स्वागत है आपकी अपनी यूट्यूब चैनल पर। आज हम गौ माता को जो खुला जा छोड़ा जाता है और कैसे वो भागी भागी जाती है वो आपको वीडियो में दिखाने वाले हैं। वैसे Madhuvan Gir Gaushala का वीडियो है। ये आंबावाड़ी में गाय को खुला छोड़ा है, इस वजह से वो संपूर्ण फ्री हो। और अभी हम जो गार्बेज है वो कलेक्ट कर रहे हैं, जिस वजह से गौ माता में और किसी को गलत चीज़ मुंह में न जाए। और बर्तन भी कलेक्ट कर रहे हैं, तो ट्रैक्टर के साथ सभी गौ माताएं पीछे पीछे आ रही। अभी ये बंदा गेट खोलने जाएगा, तो आप देख लीजिएगा कि कैसे वो भागी भागी चली आती है, एक एक के साथ पीछे की उसके स्टेबलिंग पे जाएगी सीधा। वहाँ पर भी थोड़ा खुला छोड़ा जाएगा वो ग्राउंड पे। बाद में पानी वानी पी के एकदम स्टेबल क्लीन होने के बाद वो सब गौ माताएं भी चली जाएंगी। वैसे आप देख ही रहे हो कैसे एक के पीछे एक दूसरी गाय भागी भागी चली जा रही है, उसकी ताकत के हिसाब से बच्चियाँ पहले जाती है, क्योंकि अभी <laughs> वो ग्रो अप हो रही है तो ज़्यादा भाग सकती है गाय के मुकाबले। अब देख लीजिए, मैं आपको ऐसा लगे तो इंट्रो भी करवाऊंगा बीचों बीच गौ माता का, जो Madhuvan Gir Gaushala में वो भी जो जा रहा है बुल राम बुल, जो मैं राम का नाम जिक्र करता हूँ वीडियो में, वो ये राम बुल है। तो उसके पीछे वो सिंहण, ये कपिला और काबरी का वीडियो भी आपने ज़्यादातर देखा ही है। उसके पीछे भगवती, सॉरी भक्ति भी गई, शानदार गाय है वो, भावनगर ब्लड लाइन वाली काली काबरी। ये रफ रोड है, जिस वजह से गौ माता को भी ज़्यादा रनवे हो, मीन्स के उसकी दौड़ हो तो कोई दिक्कत नहीं उसको पैरों में। ज़्यादातर जो आरसीसी और डामर में उसको प्रॉब्लम पड़ती है, पर इस रोड में कुछ प्रॉब्लम नहीं रहता। और इसके पीछे जो गौरज, इस वजह से जो गौरज होती है, उसके पीछे जो पैर में से निकलती हुई धूली, जो गौरज बोला जाता है, वो जो निकलती है वो हमारे श्वास में जाए तो बहुत अच्छा है। उसके हिसाब से हमें बहुत उसका फ़ायदा है। अभी पानी का वो भरा नहीं था, इसलिए सब गौ माता को वापस भेज रहे हैं, पानी का भरा जा रहा है। और बच्चिया को, उसके बछड़े को वापस अलग वाड़े में कर देंगे उसके नज़दीकी। तभी तक इसमें घूमेगी फिरेगी तो उसका पैर जो मिल्किंग के बाद उसका जो स्ट्रेस थोड़ा वो बर्डन वो एकदम फ्री हो जाएगी।
अब देख लीजिए ये डूंगर जैसा है जो रोड बन रहा है यहाँ पर, तो उसके हिसाब से गौ माता को भी एक गांव वाली फीलिंग आए जो चरने जाती है जंगलों में, उस तरह की सी फीलिंग मिले और उसको भी अलग-अलग एनवायरनमेंट मिले, अलग-अलग जगह मिले तो उसको भी अच्छा रहता है। जैसे हमें अलग-अलग एनवायरनमेंट मिले तो कैसे अच्छा रहता है, वैसे उसमें एक पीछे दौड़ेगी तो उसके पीछे सब दौड़ेंगी ही दौड़ेंगी। आप दृश्य देख लीजिए। गौ माताएं जब भागती है तो हमें अच्छा लगता है और शांत हो जाती है तो भी अच्छा लगता है। वो उस अरे उसकी हर एक मोमेंट पे हमें अच्छा लगता है, क्योंकि वो जब ये मस्ती करती है तो उसकी एक हैप्पीनेस होगी तो भी वो मस्ती करेगी, वरना मैं मस्ती नहीं करेगी। अभी ये वाड़े में सब गौ माताएं रहेंगी, बाद में थोड़ी देर बाद उसको उसकी जगह पे बांध दिया जाएगा, जिस वजह से वो पूरी रात खुली रहे और थोड़ा टाइम मिल्किंग के पहले थोड़े के टाइम वो बांधी जाती है। यहाँ पर भी वो मस्ती करेंगी, यहाँ पे थोड़ी देर आई है तो मस्ती करेंगी, बाद में शांत होके उसको एक बॉर्डर एरिया बॉर्डर एरिया पर चारा डाला जाएगा। ये जो आप गाय देख रहे हो मिल्किंग के बाद का उसका अडर देख लियो, ये 10-10 लीटर फर्स्ट लैक्टेशन में हमने मिल्क दिया है। अभी 2 महीना गाभिन है। ये कपिला, ये भी भावनगर ब्लड लाइन का ये बुल, और पीछे जो बच्ची खड़ी है वो भी भावनगर ब्लड लाइन से बिलोंग करती है। आप देख लीजिए वीडियो में अच्छी तरीके से सब गौ माता है। ये जो देहण, देहण बोलते हैं गिर में सबसे जो बहुत अच्छी गाय है वैसी गाय थी वो। बाकी आप वीडियो में देखते रहिए, सब गौ माता है एक से एक बढ़िया है। निकुंज भाई ने अच्छे से अच्छा कलेक्शन किया है Madhuvan Gir Gaushala में। सब ये बच्ची आप जो भी देख रहे हो उसके वहाँ उसकी मदर फादर सब उसके वहाँ ही ब्रीड हुए और वो भी वहाँ पे ब्रीड हुई, जिस वजह से उसका घर का और ये लिलड़ी गाय बहुत शानदार उसके वहाँ पे ही ब्रीड हुई है। उसकी मदर फादर दोनों वहाँ के। उसका टाइट अडर क्वालिटी जो है वो बेस्ट है। फर्स्ट लैक्टेशन में राम की फी-, फर्स्ट फीमेल आई थी, बहुत शानदार बच्ची, रिजल्ट में भी अच्छी है गाय। फर्स्ट लैक्टेशन में 7 लीटर मिल्क दिया है। जो ये अडर टाइट अडर होता है वो अडर के हिसाब से हमें दिखता नहीं है कि ये इतना मिल्क देगी, पर उसका अडर जो टाइट अडर होता है कभी बिगड़ेगा भी नहीं और मिल्क भी ज़्यादा देती है। इस तरीके से आप देख लीजिए हर एक अलग-अलग अडर वाली गाय है। ये आंबावाड़ी है, यहाँ पे खुला रखा था गाय को, जो अभी गई वहाँ, यहाँ से ही गई थी। बेस्ट सीन है, यहाँ पे खुला छोड़ा जाता है, थोड़ा बहुत चारा डाल दिया जाता है और पानी की भी सुविधा है और उसको थोड़ा फ्रेश मूवमेंट मिले। Thank you, जय गौ माता।